Hello everyone, welcome back to my new video. तो जी आज की वीडियो में आपका स्वागत है। तो जी आज की हमारी वीडियो है इस तरह फटी पुरानी चादरें होती हैं। देखिए कॉटन की ज़्यादा हमारी नहीं चलती, देखिए श्रिंक सी हो जाती हैं, तो हम उनको देखिए कुछ ना कुछ पोचा बनाने की बजाय हम घर के लिए कुछ बढ़िया से ऑर्गेनाइज़र बनाएं। तो जी इसी आइडिया से रिलेटेड ही आज का आइडिया है। तो एक लिया है तकिए का कवर है, इससे मिलता जुलता है, और एक पीस है हमारा ये कॉटन की चादर। तो देखिए जी इस तरह की जयपुरी सा स्टफ़ है चादर का, काफ़ी अच्छी है। तो हमने जी ये मेरे पास एक पीस सा है, जैसे आधे मीटर से ऊपर होगा थोड़ा सा, तो इसको ना चार फोल्ड कर लेंगे। ओके जी, इस तरह चार फोल्ड ये है अंदाज़ा। अगर आप नापना चाहें तो मेज़रमेंट भी आप कर सकते हैं, बट हमने चारों है ना जी साइड्स रखनी है बिल्कुल इक्वल, मतलब बराबर हो। ठीक है जी। तो ये देखिए अब आपके सामने है, आ, कपड़ा था डबल था, उसको फिर आपका फोल्ड करा तो फोर फोल्ड मतलब चार फोल्ड हो गए इसके। तो ये चार पीस हैं जी, तो इसको कट कर लेते हैं, चारों पीसों को अलग-अलग कर लेते हैं। ठीक है जी, उसके बाद आगे का प्रोसेस मैं आपको बताती हूँ। तो जी ये जो चीज़ बनने जा रही है ये काफ़ी आप लोगों ने अभी ऑनलाइन देखी होगी, तो काफ़ी महंगी कॉस्टली आती है, तो हम ये क्यों पैसे लगाएं अपने जब हम इसे घर पे बना सकते हैं। और आज का आइडिया हमारा बिना सिलाई मशीन के सारा काम करेंगे जी हम अपने सुई धागे से। तो ये देखिए जी चार पीस हो चुके, और इसको और मजबूती देने के लिए इसमें डालेंगे आटा चावल की थैली। ये देखिए जी, तो इससे क्या होता है जी, थोड़ी मजबूती मिल जाती है और इसको देखिए हम थोड़ा सा कड़कपन आ जाता है चीज़ में जैसे भी हम बनाते हैं, और ये हमारी चीज़ काफ़ी सालों तक चलती है, वैसी की वैसी ही रहती है। तो जी आटा चावल की थैली के भी बस इसी साइज में ही चार पीस मैंने कर लिए हैं। ये देखिए चार पीस कर लेंगे, और जहाँ हमारा लेंथ थोड़ी सी कम पड़ेगी, ठीक है जी, जो हमारी ये कॉटन की चादर का पीस काटा है तो इसके बराबर नहीं है आटा चावल की थैली, बट कोई बात नहीं जी, हम थोड़ा सा पीस एक्स्ट्रा आटा चावल की थैली का कट कर लगा देंगे। ठीक है जी, तो ये हमारे चार पीस बनकर रेडी हो गए हैं जी। और ये हम इस तरह जी थ्री पीस लेंगे, ऊपर और नीचे होगा हमारा चादर का पीस और बीच में हमने डालना है आटा चावल की थैली। तो टोटल थ्री पीस को हमने सुई धागे से स्टिच करेंगे। सुई धागे से जी मजबूती का काम होता है बिल्कुल, मतलब स्टिच करना हम सोचें कि कोई और लगेगा अच्छा नहीं लगेगा, नहीं जी, क्योंकि ये चादर है ना आपके सामने ही है। ये चादर ऐसी चली थी साल दो साल पहले कि ये इस पे ना कच्चे टाके की वर्क हुई हुई है। देखिए दिख रहा है आपको, आ, मतलब येलो कलर का धागा है एंकर की गुच्छी से, इस पे देखिए थ्रेड से वर्क की हुई है। तो बिल्कुल अच्छा लगेगा, इसमें मिलता जुलता ही हम थ्रेड यूज़ करेंगे। तो इस तरह जी बस थ्री पीस हो गए। तो अब इन, इनको हम सुई धागे से स्टिच कर लेते हैं। तो देखिए जी बिल्कुल हमारा थ्रेड है इसमें जो पहले ही कढ़ाई हुई हुई है, देखिए उसमें मिक्स हो रही है, बिल्कुल और नहीं लग रहा। तो तीनों पीस इस तरह चतराई से हम अपना स्टिच करेंगे कि बिल्कुल देखने में ओढ़ ना लगे। तो इधर जो ये ब्राउन लाइन सी बनी हुई है, इसके बराबर बराबर हम नीचे वाला कपड़ा चकते हुए और आटा चावल की थैली में इजीली सुई धागा देखिए चला जाता है, तो हम इजीली इसको सिल सकते हैं। बट फ्रेंड्स आपको याद रखना पड़ेगा, या तो आप एंकर की गुच्छी लीजिए या फिर जो मोटे वाला आता है ना रजाई सिलने के लिए, रजाई का गिलाफ सिलने के लिए हम यूज़ करते हैं, मोटी वाली सुई और धागा हमने वो यूज़ करना है। ठीक है जी, तो फिर हमारा काम थोड़ा सा इजी हो जाएगा। छोटी सुई से थोड़ा सा टाइम लगता है। तो इस तरह जी बस थोड़ा थोड़ा स्पेस छोड़ के आ, हम ये काम देखिए इंजॉय से बिना बोर हुए कर सकते हैं। बस जी पंद्रह बीस मिनट का टाइम है और हमारा ऑर्गेनाइज़र बनकर रेडी हो जाता है। तो ठीक है जी, अब दूसरी साइड, पहली साइड हमने स्टिच कर ली, अब दूसरी साइड स्टिच कर देंगे। और इधर एक्स्ट्रा जो हमारा दिख रहा है, जो बाहर आया आटा चावल की थैली, तो कोई बात नहीं, उसको हम जब ये स्टिच कर लेंगे उसके बाद जो एक्स्ट्रा एजेस हैं वो हम कट कर देंगे। तो इसको बिल्कुल इक्वल कर लेंगे। तो इस तरह की बड़ी सारी देखिए चद्दर की पट्टी है वो हमारी बन जाएगी जी। ठीक है जी, तो ये हमारा सील दिया मैंने दूसरी साइड भी। और अब इसके एक्स्ट्रा जो आटा चावल की थैली बाहर निकली हुई है तो उसको हम कट कर देंगे। तो देखिए कितना प्यारा पीस बनकर हमारा रेडी हो चुका है। ठीक है जी, अब हम जी दूसरा पीस भी हम ये जो हमने शुरू में चार पीस काटे थे, तो दूसरा पीस भी हमने ऐसे ही आटा चावल की थैली डालकर हमने रेडी करना है। तो इस तरह टोटल हमारे ये लंबे लंबे दो पीस हो जाएंगे। ये देखिए जी, ये हो गया हमारा एक, और दूसरा और हमने जो दो पीस और इसी साइज के कट करे हैं वो भी स्टिच कर लेंगे। ठीक है जी, तो उसमें भी आटा चावल की थैली डाल लेंगे। तो ये देखिए कितनी प्यारी इसकी सुई धागे से भी, और इसको प्रेस कर लीजिए एक बार, थोड़ा सा जम जाएगा। और अब जी ये जो हमारे पास अब ये चादर मेरे पास छोटी है और पीस नहीं था, तो येलो एक तकिए का पीस पड़ा था, ठीक है जी, उसको मैंने ले लिया। इसी साइज का ही हम कट कर लेंगे। ठीक है जी, और थोड़ा सा इसी येलो में एक चादर का पीस और पड़ा है। ये मैंने पहले चैनल पे ही एक सोफे कवर बनाए थे, कन्वर्ट किया था ओल्ड बेडशीट को सोफ़ा कवर में, तो ये बच गया था जी पीस, एक पीस बचा हुआ है और एक तकिए का कवर है, तो ये काफ़ी अच्छा लगेगा। ठीक है जी, इसके बराबर ही हम ये कट कर लेते हैं, तो कटिंग का काम काम हमारा सारा हो जाएगा। अब ऊपर से थोड़ा सा कट करके सिंगल पीस इसको कर लेंगे। ये जी हम पीछे के लिए यूज़ करेंगे कपड़े को। अब पीछे की साइड लगाना है ना जो आ, वो जी आप चाहो तो आटा चावल की थैली लगा लो, नहीं तो ये सिंगल पीस भी हमारा बढ़िया वर्क करेगा। ठीक है, क्योंकि पीछे का कोई काम नहीं। अब जी इधर तीन गत्ते लिए हैं क्योंकि सेल्फ सी हमने बनानी है, तो तीन गत्ते जैसे बच्चों के पेपर के कार्डबोर्ड होते हैं, ख़राब हो जाते हैं, या फिर आप बच्चों की फाइल्स होती हैं, तो उन पे जी ये मेरे पास एक बेकार पड़ी चुनरी थी, तो वो मैंने ग्लू गन से इस पर अटैच कर दी ताकि देखने में भी सुंदर लगे। तो आप इस तरह कोई मजबूती वाला कार्डबोर्ड लीजिए जो जिसमें कि आप काफ़ी सारे कपड़े रख सकें, तो वो कार्डबोर्ड हमारा टूटे ना। ठीक है जी। अब जी वो जो बड़ा पीस था उसको दूसरे बड़े पीस से मैंने अटैच कर दिया। अब साइड में लगाएंगे हैंगर, ये देखिए इस तरह ये भी सुई धागे से इजीली हमारे लग जाएंगे। तो दोनों साइडों पे हम दो हैंगर लगाएंगे। ठीक है जी, ये हो गया हमारा अटैच हैंगर, और इसी तरह ही हम दूसरी साइड पे हैंगर लगा देंगे। अब जी इधर हमारा हैंगर लग चुके। अब हमने जो येलो कपड़ा है पीछे का, तो वो इस तरह नीचे की तरफ से सीलते हुए इस तरह साइडों में स्टिच करेंगे। तो इस तरह साइडों में दूसरी साइड में भी स्टिच करेंगे सुई धागे से। तो जी ये बैठकर हम इजीली कर लेते हैं। तो जी इतना मेरा बन चुका है, ये मैं आपको दिखा दूं। पीछे मैंने सी लिया है और ये देखिए, और ये साइड से आ गई नीचे की तरफ भी। तो हमारा इतना स्ट्रक्चर सा बनकर रेडी हो चुका है जी। अब बीच में सेल्फ है वो जो कार्डबोर्ड की वो लगनी बाकी है जी। तो देखिए है ना बहुत ही ज़्यादा इजी। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये देखिए जी सेल्फ ये मैंने लगा दी है, तीन तीन कार्डबोर्ड थे हमारे। तो अब इनमें मैं कपड़े फिलिंग करके भी दिखाऊंगी आपको। तो इस तरह का ये ऑर्गेनाइज़र बन गया। इसको हम कहीं पर भी देखिए, कोई भी पाइप हो या कोई स्ट्रॉन्ग सी आप नेल लगा लीजिए, वहाँ आप हैंग कर सकते हैं। तो हमें हमारे कपड़े, काफ़ी कपड़े इनमें आ सकते हैं जी, है ना जी। ये ऑनलाइन मिलने वाली इस तरह की आजकल चली हुई है, जैसा कि मैंने थंबनेल में लगाया है। तो हम किसी भी कपड़े से घर पे सुई धागे से बिना सिलाई मशीन के इस तरह ढेरों कपड़े रखने के लिए ऑर्गेनाइज़र बना सकते हैं। ठीक है जी, इस तरह मैं अभी आपको दिखाती हूँ। इधर मैंने स्टोर रूम में कर्टन की पाइप थी तो साइड में मैंने इसको हैंग कर दिया है। तो ये देखिए अब इसमें आप काफ़ी सारे कपड़े डाल सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, I hope आपको आज का वीडियो वीडियो आइडिया अच्छा लगा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना।